Treatment of intermittent explosive disorder, we will discuss about the play therapy. Play therapy intermittent explosive disorder के लिए इसलिए यूज़ होती है क्योंकि it gives the liberty to the child कि वो जो चीज़ जिस तरह अपने इमोशंस को एक्सप्रेस uh, करना चाहता है वो कर सकता है। तो ड्यूरिंग सेशन जो थेरेपिस्ट होता है वो बच्चे को ना गाइड करता है और उसको uh, बिल्कुल फ्री हैंड देता है कि वो अपनी मर्ज़ी से जितने भी टॉयज़ हैं एनवायरनमेंट में उनको एक्सप्लोर कर सके और अपने इमोशंस को एक्सप्रेस कर सके। तो इसके दौरान वो करता क्या है, जो थेरेपिस्ट है वो ये देखता है कि बच्चे ने आ, कौन से डिफरेंट किस्म के टॉयज़ जो हैं वो ऑप्ट किए हैं रूम में से और वो कैसे उन पे अपने जो इमोशंस हैं वो एक्सप्रेस कर रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वो कमरे के अंदर जो भी थेरेपिस्ट रूम है उसके अंदर जो है गन्स जो है वो उठाता है तो that's mean कि वो अपना एग्रेशन जो है वो रिफ्लेक्ट करना चाहता है, या वो कोई ऐसी गेम जो है वो प्ले करता है जिसके अंदर वो शूटिंग कर रहा है और वो शूट कर रहा है दूसरे लोगों को, तो उसके तरीके से भी वो बेसिकली अपनी फीलिंग्स जो है वो रिफ्लेक्ट कर रहा होता है। से वो कहता है आ, अगर जो बच्चा है वो फायर कर रहा है तो थेरेपिस्ट उसको be in at a supportive side वो उसे ये कह सकता है कि I think you are feeling angry. इसी तरह अगर वो uh, कोई ऐसा uh, ऐसा कोई गेम बना रहा है जिसके अंदर वो ये दिखा रहा है कि एक कोर्ट है जिसके अंदर वो लोग वॉलीबॉल खेल रहे हैं या वो कोई बास्केटबॉल खेल रहे हैं और उसके अंदर वो किसी दूसरे बच्चे को पुश कर रहा है, तो इसके थ्रू जो थेरेपिस्ट है वो ये चीज़ उसके साथ आइडेंटिफाई करके in in a very indirect way उसको ये इन्फॉर्म कर सकता है कि I thought that you might be having a problem at the school. तो इस तरीके से जो फैसिलिटेशन है throughout the process therapist की टूवर्ड्स the client वो कंटिन्यू रहती है। इसी तरह उसका जो बिहेवियर है उसको थेरेपिस्ट जो है वो ट्रैक करता है। अब जो ट्रैक करने का क्या मतलब है कि वो ये देखता है कि बच्चे ने जो जितने भी टॉयज़ पड़े हुए हैं उनमें से क्या चीज़ पिक की है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर उसने पिछले सेशन में वो आया था और उसने बॉल पिक किया था, बट इस सेशन में जो है वो उसने गन्स पिक की हैं या उसने टैंक पिक पिक किया है या कोई और हैमर पिक किया है, तो that's might mean कि जो बच्चे के अंदर जो है वो एग्रेशन है या वो उस एग्रेशन को एक्सप्लेन करना चाहता है या एग्जिबिट करना चाहता है।
इसी तरह अगर बच्चा जो है वो कोई क्रिएटिव आर्ट की तरफ जा रहा है, जिस तरह आर्ट एंड क्राफ्ट की चीज़ें जो हैं वो मौजूद होती हैं थेराप्यूटिक सेशन के अंदर, और अगर वो उसके साथ प्ले करना चाहता है तो थेरेपिस्ट जो है वो उसे प्रोविज़न कर देता है कि वो जो चीज़ चाहे, जिस तरह चाहे, कलर्स को, पेंसिल्स को, जिस चीज़ को चाहे वो उसको यूज़ करके अपने इमोशंस को एक्सप्रेस कर सकता है। इसी तरह अगर जो बच्चा है वो किसी जगह पर स्टक कर गया है और उसको समझ नहीं आ रहा कि उसने उस चीज़ को फर्दर आगे कैसे लेके जाना है, for example the child is doing the drawing और सडनली ड्रॉ करते करते वो किसी पॉइंट के ऊपर ब्लॉक हो जाता है and he or she is saying that he or she does not know in which colour he or she should draw the painting, तो जो क्लाइंट uh, जो थेरेपिस्ट है वो क्लाइंट को कलर्स नहीं देगा बल्कि उसको कहेगा you should try to figure that out, you can do this thing. तो इस तरीके से जो इनकरेजमेंट है वो हेल्प करेगी क्लाइंट को अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करने में। इसी तरह डिफरेंट uh, जो गेम है, अगर वो गेम के अंदर प्ले कर रहा है और वो किसी भी गेम के दौरान किसी एक के साथ जो है वो एक्सप्रेस कर रहा है कि उसका रिलेशनशिप जो है वो क्लोज़ है या वो थेरेपिस्ट को जो है अपनी गेम के अंदर ऐड करना चाह रहा है, तो उधर जो है therapist try to be reflect on his or her emotions by saying कि I feel that you might like me और I think that this character is very close to you during the game. तो इस तरीके से जो बच्चे के इमोशंस और एक्सप्रेशंस जो हैं वो एग्जिबिट हो सकेंगे। इसी तरह uh, जो एक स्टेज है जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है प्ले थेरेपी में, that is the limit setting. Limit setting क्या होती है कि you can not set the child कि वो जितने मर्ज़ी टॉयज़ को डिस्ट्रॉय कर दे, नहीं, it is not possible. अगर वो खेल रहा है कमरे के अंदर और वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है और वो अपना बहुत ज़्यादा एंगर शो कर रहा है और वो बहुत ज़्यादा चीज़ों को थ्रो कर रहा है, तो आप उसे लिमिट कर दोगे कि आपने चार चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर सकते हो, दो को कर सकते हो, कमरे का इतना हिस्सा इस्तेमाल कर सकते हो। In that way the child will able to understand कि अच्छा उसका जो पैरामीटर है जिसके अंदर उसने अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करना है वो बस इतना ही है और वो उसके अंदर ही ये सारा कुछ एक्सप्रेस कर सकता है। Thank you.